पिछले वीडियो में हमने scratch का pen extension यूज़ करते हुए ये spirograph बनाने का program लिखा इस वीडियो में हम इसी program में ये controls डालेंगे कि user number of sides और polygon की size determine कर सकता है और user जितनी भी number of sides और उनकी length का size देगा हमारा program जो है वो उसी shape का spirograph बना देगा तो ये program बनाने के लिए जो समझने वाली बात है वो ये है कि जो भी polygon है किसी भी number of sides का polygon है उसके जो external angle है उस external angles का total जो है वो है 360 degree तो कोई भी polygon जो की convex polygon है उसके sum total of external angles है वो 360 degree है फरक नहीं पड़ता कि उसमें कितनी sides हो concave polygon होता है अगर कोई एक side जो है किसी polygon की वो concave हो इस तरीके से जो अंदर concave जा रही हो पर अगर as long as वो polygon convex है तो उसकी total जो angle है external angles का जो sum है वो 360 degrees है तो इस loop को वापस मैं हटा रहा हूँ क्योंकि जो main loop था यहाँ पर जो की shape ड्रॉ कर रहा था क्योंकि जो दूसरा loop था यह तो cable उस shape को repeat कर रहा था तो हम पहले इस loop को देख रहे हैं जो की shape बना रहा था तो इसमें हम क्या कह रहे हैं कि क्योंकि अभी हम इसमें एक square बना रहे थे तो square में हम कह रहे थे कि total size 4 हैं और इसलिए हम 360 degrees divided by 4 हम कह रहे थे कि जो turn करना 90 degrees का turn करना तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते थे कि अगर हम operators में जाएं divide का operator लें और हम इसको कह देते 360 divided by the number of sides यानि square बना रहे थे तो वो 4 था तो हम rather than defining 90 हम उसको इस तरीके से बोल रहे हैं कि जो भी यहाँ पे हमारी shape है उसकी जितनी भी sides है यहाँ पे अगर square था तो 4 तो 360 divided by 4 अगर हम इसको चलाते हैं तो हम हमारा square बन गया अब अगर हम इसको कहते हैं कि हमारे को polygon चाहिए triangle 3 sides और उसका external angles का total 360 है divided by 3 कि कि कितना turn करना वो shape बनाने के लिए वो इस से determine हो रहा है तो अब अगर हम इसको हम clear के चला रहे हैं तो हमारा triangle बन गया triangle का size of course कितने steps हम move करा रहे हैं उससे determine होता है तो यह हमारा बड़ा triangle बन गया इसी तरीके से अगर हम pentagon बनाना चाहते हैं तो हमने कहा कि number of sides 5 और 360 को 5 number of sides से divide कर देना तो हमारे पास pentagon बन गया और इसी तरीके से एक last देख लेते हैं decagon 10 size तो 360 divided by 10 यह size बड़ा हो गया edge को hit किया इसलिए यह shape गलत हो गई है तो हम इसका size जो है वो 50 कर देते हैं और फिर बनाते हैं तो हमारे को decagon मिल गया तो I hope आपको यह बात समझ में आई कि हम यहां क्या कह रहे हैं कि जो भी number of sides आपको draw करनी है वो number of sides आप define कर दो और 360 क्योंकि total जो उसका external angle कोई भी polygon, convex shape, polygon का total 360 है तो उसको अगर number of sides से divide कर दो तो जब sprite हमारा move करेगा 50 जितना भी हम number of steps बोलेंगे तो कितना वो turn करे is given by this formula 360 divided by the number of sides तो यह अगर अब आपको यह समझ में आ गई तो हम यहां क्या चाहते हैं कि हम user को control देना चाहते हैं कि कितनी number of sides की वो shape draw करना चाहता है इस program को use करके तो इसके लिए हम variables में जाते हैं और हम एक नया variable बना रहे हैं जिसको हम कह रहे है number of sides तो यह number of sides में अब user जो है वो बताएगा कि कितनी number of sides चाहिए हम यहां पर specific number of sides डालने के बदले इसको variable डाल देते हैं तो हम कह रहे हैं कि user बताएगा कि कितनी number of sides चाहिए और जो भी वो है 360 को उस से divide कर दो तो अब अगर हम यहाँ पे number of size अगर मैं इसको right click करता हूँ और slider बना देता हूँ तो मैं slide करके determine कर सकता हूँ कि size कितनी number of size चाहिए तो अगर मैंने कहा यहाँ पे कि 3 चाहिए size और clear किया तो मेरे पास triangle मुझे मिल गया उसके बाद अगर मैंने कहा कि मुझे octagon चाहिए clear किया तो मुझे octagon मिल गया तो I hope आपको यह बात समझ में आई कि हमने इसको formula से replace कर दिया है और हमने जो control है वो user को दे दिया है कि वो variable यहाँ से define कर दे और इसी में आप अगर फिर से right click करोगे तो आपको यह change slider range option मिलेगा और हम यहाँ क्या कह रहे है कि minimum 3 हो और let's say maximum maximum 20 हो और मैं बताता हूँ आपको 20 क्यों क्यों कि अगर मैंने एक number of size से उपर कर दिया इसको like let's say number of size are 20 और फिर यह shape बनाई इसका size हम छोटा कर देते हैं 20 कर देते हैं फिर मैं अगर यह shape बना रहा हूँ तो एक number of size के उपर आप चले जाओगे तो वो क्योंकि वो number of steps कम है stage का size ध्यान रखते हुए तो वो 20 steps move करेगा बहुत थोड़ा सा move करेगा और वो 360 divided by 20 जो भी number of size है उतना turn करेगा तो eventually एक number of size के बाद वो circle ही बन जाएगा इसलिए कोई point नहीं है कि हम यहाँ पे slider की value 100 तक ले जाएं because हमारे को मिलना एक circle ही है तो यह हमारा पहली बात आगे कि हमने user को control दे दिया number of sites का फिर हम दूसरा control user को देना चाहते है कि वो कितना जो polygon बन रहा है उसकी एक site की length कितने units हो जो कि यह यह वाली command determine कर रही है move 20 steps तो यहाँ पे 20 के बदले अगर हम यहाँ पे 10 कहते और फिर इसको चलाते तो हमारे पास छोटा circle हमारे को मिल रहा था तो हम एक और variable define कर देते हैं और यहाँ पे हम कह रहे है size of polygon तो size of polygon को भी हम right click करके slider बना रहे हैं और हमें पता है कि अगर वो stage से बड़ा हो जाएगा तो वो हमारा program उसको नहीं deal करेगा तो हम इसको भी फिर से right click करके change slider range कर देते हैं और हम कह देते हैं कि minimum है 5 और maximum है let's say 75 यह next variable जो है size of the polygon बता रहा है तो हम यह वाला size of the polygon variable इसको जहां हम बता रहे थे कि polygon की एक side कितने length की हो वहाँ डाल देते हैं तो अब अगर हम कह रहे हैं कि pentagon हमें बनाना है of a size let's say 40 तो हमारे पास 40 का size का pentagon है अगर हम इसको बड़ा कर देते हैं तो हम अब बड़े size का pentagon है और इसी तरीके से अगर आब हम कह देते हैं कि हमारे को octagon बनाना था और 75 size का ही तो clear किया तो octagon में भी थोड़ा चोटा size का कर देते हैं तो हमारे पास octagon आ गया अगर हमें decagon 10 size का बनाना था size थोड़ा चोटा कर देते हैं तो हमारे पास decagon हा गया तो इस तरीके से हमने user को control दे दिया है number of sides और size of the polygon का और अगर अब हम इसको जो हमने पहले program लिखा था जो कि ये जो second part था program का ये cable उसी जो हम shape बना रहे थे उसके बाद वो क्या कह रहा था कि जब ये shape complete हो जाए तो ये जो next part था वो कह रहा था कि change the color of the pen by 10, move 10 steps, turn 25 degrees and फिर अगर हम इस पूरे को एक और loop में डाल देते हैं तो हम कह रहे हैं कि फिर 10 steps move करके 25 degrees turn करके एक और same shape बना देना फिर same shape बना देना जितने भी number of times हम यहाँ पे इस loop की value डालेंगे तो अब अगर हम इसको try करके देखते हैं तो हमारे पास अब एक spirograph बन गया जो की user controlled है और इसी के बाद अगर हम इसको clear करें बिना इसमें हम कह देते हैं कि मानलो make a triangle और size may be 60 तो हमारे पास यह pattern आ गया उसके बाद हम मानलो कह देते हैं कि make another polygon तो इस तरीके से आप अपनी basic polygon की knowledge यूज करते हुए कि external angles of the polygon का sum total जो है वो 360 degree होता है और दो variables का use करते हुए आप ये spirograph generate करने का program बना सकते हो जिसमें user decide करेगा कि कितनी sides और size of the polygon क्या हो प्रूब करेगा कि प्रूब के यूज करेगा हुए कि यूज करेगा है